नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं चिया बीज के फायदे और नुकसान के बारे में। चिया बीज को वैज्ञानिक रूप से साल्विया हास्पानिका के रूप में जाना जाता है। चिया बीज को सुपर फूड्स में से एक माना जाता है। इसकी खेती सबसे पहले मैक्सिको में की गई थी। ये बीज omega three fatty acid, fibre, protein, antioxidants और कैल्शियम में परिपूर्ण होते हैं। वे एक प्राकृतिक रेचक के रूप में कार्य भी करते हैं। अक्सर चिया बीज और सब्जा या तुलसी के बीज को लेकर उलझन दिखाई देती है, क्योंकि देखने में ये दोनों बीज काफ़ी हद तक समान होते हैं। तुलसी के बीज को शरबत, मिल्क शेक इत्यादि में मिलाकर खाया जाता है। ये दोनों एकदम अलग चीज़ें हैं, इनके गुण भी अलग हैं। 100 ग्राम चिया बीज में लगभग 485 कैलोरी एवं 31 ग्राम वसा, इसके साथ साथ 42 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होते हैं। बीज में 22 अमीनो एसिड होते हैं और सभी 9 आवश्यक अमीनो एसिड भी होते हैं। चिया बीजों की एक सर्विंग में 28 ग्राम के बराबर होती है। आइए जानते हैं चिया सीड्स के कुछ एक फायदों के बारे में। चिया बीज सबसे पहले तो वजन को कम करने में मदद करता है। बहुत सारे लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं और अगर आप भी अपना वजन कम करना चाहते हैं तो चिया बीज आपके लिए बहुत ही अच्छे विकल्पों में से एक हो सकते हैं। एक गिलास पानी में दो चम्मच कच्चे या साबुत चिया बीज मिलाएं। अब इस मिश्रण को अच्छी तरह से हिलाएं। पानी के अवशोषण के कारण इन बीजों को फूलने से पहले उन्हें जल्दी ही पिएं। चिया बीज में मौजूद फाइबर भी आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगने देता है। यह तृप्ति को बढ़ावा देता है, जिससे धीरे-धीरे वजन कम होने लगता है। इसके साथ-साथ चिया बीज को अगर आप खाते हैं तो ये आपके कब्ज को भी तोड़ता है। चिया बीज फाइबर के साथ परिपूर्ण होते हैं, विशेष रूप से अघुलनशील फाइबर। जब चिया बीज पानी के संपर्क में आते हैं तो चिया बीज एक जेल में बदल जाते हैं। यह आपके मल में बल्क जोड़ता है और मल त्याग में सहायता करता है, जिससे कब्ज से राहत मिलती है। फाइबर भी पाचन में सुधार के लिए पाया गया है। इसके साथ साथ चिया बीज के लाभ में से मुख्य एक लाभ है कि ये आपके मधुमेह यानी कि शुगर को नियंत्रित रखता है। पाचन को धीमा करने की चिया की क्षमता मधुमेह की रोकथाम से जुड़ी हो सकती है। संयुक्त राज्य के कृषि विभाग के अनुसार चिया उन खाद्य पदार्थों में से एक है जिन्हें शुगर यानी कि मधुमेह उपचार में उपयोगी माना जाता है। यह बीज मधुमेह में बढ़े हुए रक्तचाप के स्तर में सुधार के लिए उचित पाए गए हैं। ओमेगा थ्री फैटी एसिड की उपस्थिति के कारण चिया बीज मधुमेह रोगियों के लिए अच्छा हो सकता है, जो पाचन को धीमा करने की चिया की क्षमता मधुमेह की रोकथाम से जुड़ी हो सकती है। संयुक्त राज्य के कृषि विभाग के अनुसार चिया उन खाद्य पदार्थों में से एक है जिन्हें शुगर यानी कि मधुमेह के उपचार में उपयोगी माना जाता है। यह बीज मधुमेह में बढ़े हुए रक्तचाप के स्तर में सुधार के लिए उचित पाए गए हैं। ओमेगा थ्री फैटी एसिड की उपस्थिति के कारण चिया बीज मधुमेह रोगियों के लिए अच्छा हो सकता है, जो इस रोग के इलाज के लिए पौष्टिक रूप से महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके अलावा कैंसर के उपचार में भी चिया सीड्स लाभकारी हैं। एक मेडिकल सेंटर के प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार चिया बीज अल्फा लिनोलिक एसिड का एक अच्छा स्रोत है, जो स्तन कैंसर को रोकने में मदद कर सकता है। वहीं यह ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए भी जाना जाता है। चिया बीज के तेल में भी कैंसर को खत्म करने वाले गुण पाए जाते हैं। यह ट्यूमर के विकास को कम करने और कैंसर कोशिकाओं की प्रकृति को रोकने में मदद करते हैं। इसके साथ साथ चिया बीज इसके साथ साथ चिया बीज का उपयोग आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसमें मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड रक्त कोलेस्ट्रॉल को निम्न करने में भी मदद करता है और जिससे इस प्रक्रिया के दौरान कोरोनरी हृदय रोग को रोकने में भी मदद मिलती है। चिया बीजों में मौजूद मोनोअनसैचुरेटेड वसा कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम करने में मदद करती है। हृदय के लिए करें आप चिया के बीज का सेवन। वेस्ट वर्जीनिया विश्वविद्यालय द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के मुताबिक चिया बीज ओमेगा थ्री फैटी एसिड सामग्री हृदय स्वास्थ्य को बढ़ा सकती है और किसी भी हृदय से संबंधित बीमारियों को रोक सकती है। ओमेगा थ्री ट्राइग्लिसराइड्स को कम करते हैं। यह रक्त में वसा का एक प्रकार होता है ट्राइग्लिसराइड्स। इसके अलावा ये अनियमित धड़कन कम रक्तचाप के जोखिम को कम करते हैं और धमनी पट्टिका के संचय को धीमा कर देते हैं। इसके साथ साथ चिया बीज आपकी हड्डियों के लिए भी बेहद फायदेमंद माना जाता है। एक अध्ययन से पता चला है कि चिया बीज में मौजूद कैल्शियम युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन हड्डियों के स्वास्थ्य में सुधार कर सकता है। चिया बीज के सेवन को अपने शरीर में कैल्शियम सुधार करने का एक प्रभावी तरीका माना जाता है। कैल्शियम के अलावा चिया बीज मैग्नीज में भी समृद्ध हैं, जिसमें हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाए रखने के महत्वपूर्ण गुण होते हैं। चिया बीज फास्फोरस में समृद्ध है, जो कि खनिज है, जो हड्डियों के स्वास्थ्य को बढ़ाता है। चिया बीज में एंटीऑक्सीडेंट्स की उपस्थिति भी नुकसान के नुकसान से आपके दांतों की रक्षा कर सकती है। चिया बीज के फायदे हैं त्वचा के लिए बेहद ही लाभकारी।
चिया बीजों में मौजूद omega three fatty acid blood circulation में वृद्धि और सूखापन और त्वचा की सूजन को कम करने के लिए पाया गया है। और मैनचेस्टर अध्ययन के अनुसार ओमेगा थ्री एस विकिरण से त्वचा की रक्षा में मदद करते हैं। ओमेगा थ्री एस विकिरण के त्वचा की रक्षा में मदद करते हैं। चिया बीज में सूजन को कम करने वाले गुण होते हैं जो झुर्रियों को रोकने में मदद कर सकते हैं। ये बीज भी त्वचा की थकावट को कम करने में मदद करते हैं। इसके साथ साथ ये आपकी नींद में भी मदद करता है। जी हाँ, चिया बीज आपकी नींद के लिए मददगार होती है। सेलेटोनिन और मेलेटोनिन दो हार्मोन हैं जो नींद के लिए आवश्यक होते हैं। ये दो हार्मोन ट्रिप्टोफैन द्वारा निर्मित होते हैं, जो शरीर में एक अमीनो एसिड होता है। चिया बीज ट्रिप्टोफैन में उच्च होने के कारण अच्छी नींद और आराम में सहायता करते हैं। एक अमेरिकी अध्ययन के मुताबिक ट्रिप्टोफान का उपयोग कई स्लीपिंग डिसऑर्डर्स के इलाज के लिए भी किया जाता है। इसके अलावा चिया सीड्स आपके मूड को सुधारता है। जी हाँ, चिया जैसे सुपर फूड के नियमित सेवन से आपके मूड को अच्छा रखने के लिए मदद मिलती है। पीटर्सबर्ग अध्ययन के अनुसार omega three fatty acid mood में सुधार और व्यवहार के साथ जुड़ा हुआ है। चिया बीजों का उपभोग करने से आपको अवसाद का सामना करने में मदद मिल सकती है। इसके अलावा चिया बीज के कुछ एक और लाभों को हम जानते हैं। चिया के बीज बी विटामिन, जस्ता, लोहा और मैग्नीशियम से भरे हुए हैं। ये सभी ऊर्जा को बढ़ावा देने में सहायता करते हैं। गहन कसरत से कुछ घंटे पहले चिया बीज का सेवन करना शरीर को ईंधन प्रदान कर सकता है, जिससे कार्ब को जला दिया जा सकता है। चिया बीज जब वर्कआउट करने के बाद लिया जाता है तो यह प्रोटीन प्रदान करता है, जो ऊतकों की रिपेयर में मदद करता है। चिया बीज प्रोटीन का एक बड़ा स्रोत है। चिया के बीज में 19 परसेंट प्रोटीन होता है और क्लिनिकल पोषण के अमेरिकन जर्नल के अनुसार एक उच्च प्रोटीन आहार भूख को कम कर सकता है और तृप्ति को प्रोत्साहित कर सकता है। हम सभी जानते हैं कि एंटीऑक्सीडेंट कितने महत्वपूर्ण होते हैं और चिया बीजों में यह प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट, हम सभी जानते हैं कि एंटीऑक्सीडेंट कितने महत्वपूर्ण होते हैं और चिया बीजों में यह प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट न केवल कोशिकाओं के लिए अच्छे होते हैं, बल्कि त्वचा के लिए भी अच्छे होते हैं, क्योंकि ये वृद्धावस्था के संकेतों को धीमा करते हैं। आइए, ये तो थे फायदे अभी तक। अब हम जानते हैं चिया सीड्स के लॉस के बारे में। चिया बीजों का अधिक मात्रा में सेवन करने पर एलर्जी हो सकती है।
इस एलर्जी में शरीर पर निशान, सांस लेने में दिक्कत, खुजली, दस्त, उल्टी, सूजन इत्यादि समस्याएं आपको हो सकती हैं। यदि आप प्रोस्टेट कैंसर से पीड़ित हैं तो चिया सीड्स का सेवन करना बंद कर दें। उच्च फाइबर सामग्री की वजह से चिया बीजों का सेवन करते वक्त कुछ लोगों को पेट में परेशानी का अनुभव हो सकता है, विशेष रूप से बड़ी मात्रा में। किसी भी भोजन के साथ कम मात्रा में खाना खाएं और हमेशा बहुत पानी पिएं। चिया सीड्स में बहुत अधिक मात्रा में फाइबर सामग्री होती है, लेकिन उच्च फाइबर आहार प्रत्येक शरीर के प्रकार के लिए काम नहीं करता है। एक ही बार में बहुत अधिक फाइबर के सेवन से कब्ज और दस्त हो सकते हैं। चिया सीड्स में बहुत अधिक मात्रा में फाइबर सामग्री होती है, लेकिन उच्च फाइबर आहार प्रत्येक शरीर के प्रकार के लिए काम नहीं करता है। एक ही बार में बहुत अधिक फाइबर के सेवन से कब्ज और दस्त हो सकते हैं। चूँकि चिया बीज ओमेगा थ्री फैटी एसिड के साथ लोड होते हैं और ये नेचुरल ब्लड थिनर के रूप में कार्य कर सकते हैं, आपके रक्त को क्लोटिंग से रोकते हैं। यदि आप पहले से ही वारफेरिन जैसी खून को पतला करने वाली दवा ले रहे हैं तो चिया बीज के सेवन से बचना चाहिए आपको। अधिक रक्तस्राव से बचने के लिए सर्जरी के बाद चिया बीजों के सेवन से आपको बचना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए, जो कि चिया बीज के फायदे और नुकसान से जुड़ी हुई थी। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।